Hello guys, I am Rikky and your most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. जैसा कि हम लोग फिजिक्स पढ़ रहे हैं और आज फिजिक्स में बारी है Doppler effect की। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है डॉपलर, डॉप्लर प्रभाव क्या होता है या Doppler effect किसे बोलते हैं, है ना। डॉप्लर प्रभाव क्या होता है या Doppler effect किसे कहते हैं, आज हम लोग इसको बहुत ही बेहतरीन ढंग से समझेंगे इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। डॉप्लर प्रभाव, यह डॉप्लर जो है एक वैज्ञानिक का नाम है जिन्होंने कि 1842 में इस Doppler effect की खोज की। जो डॉप्लर साहब हुए, डॉप्लर का नाम था Christian Johann Doppler, Christian Johann Doppler, Christian Johann Doppler ने ही इसका खोज किया था और यह खोज किया गया था 1842 ईस्वी में। मतलब कि Doppler effect, Doppler effect की जो खोज की गई या Doppler effect का जो आविष्कार हुआ, यह किसके द्वारा वो हुआ, तो क्रिश्चियन जोहान डॉप्लर के द्वारा, जो एक वैज्ञानिक थे, 1842 में इन्होंने इसका खोज किया। तो इसमें मूल रूप से जो Doppler effect है वह क्या है, इस बात को समझेंगे हम लोग। इसमें क्या होता है मित्र, इसमें बात की जाती है साउंड की फ्रीक्वेंसी पर। अब साउंड की फ्रीक्वेंसी पर क्या बात की जाती है इसको समझेंगे। जैसे मान लीजिए कि एक स्थिर श्रोता है, जैसे मान लीजिए मैं एक स्थिर श्रोता हूं, मैं यहां पर खड़ा हूं, हमसे कुछ दूरी पर एक किलोमीटर से कोई ट्रेन आ रही है और वो हॉर्न मारते हुए आ रही है, जो है अपना हॉर्न दबाते हुए या अपना सीटी जो है वो बजाते हुए आ रही है। तो एक किलोमीटर से उसकी आवाज मेरे कान तक आई। अब ज्यों-ज्यों उसकी दूरी घटती जाएगी, अर्थात 1000 मीटर पर है तो कुछ फ्रीक्वेंसी मेरे कान में आई, फिर और, और करीब आया, जब वो आधा किलोमीटर आई तो वो आवाज तेज हो गया। ध्यान रहे, मैं एक श्रोता हूं और मैं एक स्थिर श्रोता हूं, मैं एक अपने जगह पर अस्थायी रूप से खड़ा हूं, और वह फिर और करीब आती जाती है तो क्या होती है, उसकी आवाज करीब आती जाती है। 1000 मीटर पर कुछ थी, 500 मीटर पर कुछ हुई, 250 मीटर पर कुछ हुई, और जब वो जंक्शन पर आ गई जहां मैं खड़ा था तो वहां पर आवाज बहुत ही तीव्र और एक अलग फ्रीक्वेंसी की आई। फिर क्या हुआ, अब जंक्शन पे मैं खड़ा हूं, उसके बाद ये फिर जाना शुरू हुई, तो रेलगाड़ी जब यहां से खुली तो जो स्थिर श्रोता मैं हूं ये हमसे दूर होती चली गई। पहले 250 मीटर, 500 मीटर, 1000, हर डिस्टेंस पर उसकी क्या हुई, आवाज जो कान में आई वो चेंज होती चली गई। तो यह जो एक तरफ से जब आती है तो आवाज करीब होने से क्या होती है, आवाज बढ़ती हुई मालूम होती है, और जब वो सोर्स दूर जाती है, साउंड सोर्स जब दूर जाती जाती है तो क्या होती है, आवाज थोड़ी कम आनी शुरू, कम कम आना, कम होना शुरू हो जाता है। तो मतलब क्या कि जो सोर्स है, जो, जो कि मूल रूप से स्रोत है, अगर स्रोत की दूरी बढ़ेगी, है ना, स्रोत को अगर हम दूर करते जाएंगे तो क्या होगी, जो आपके कान की आवृत्ति है वह आवृत्ति क्या होगी, जो सुन, जो सुन रहे हैं वह घटती जाएगी, क्योंकि सोर्स से दूर जाता जाएगा तो आवृत्ति क्या होगी, घटती जाएगी। और जब दूरी न, दूरी कमती जाएगी, दूरी कम होता जाएगा, जब सोर्स हमारे करीब आती जाएगी तो आवृत्ति बढ़ती जाएगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाएगी। और यह जो बढ़ने घटने की जो आप टेंडेंसी देख रहे हैं, इसी घटना को इसी इफेक्ट को क्या बोलते हैं, Doppler effect बोलते हैं कि अगर एक स्थिर श्रोता है और उससे सोर्स को दूर और नजदीक लाया जाए तो उसकी जो जो वास्तविक फ्रीक्वेंसी है और जो कान में सुनी गई फ्रीक्वेंसी है दोनों में अंतर होती है। क्योंकि आप ही देखें, जब 1000 पर था तो कुछ साउंड आ रही थी, 500 पर थोड़ा और और ज्यादा आने लगा, और जब वो 250 मीटर दूरी पर तो और ज्यादा होने लगी, और जब वो जंक्शन पर साक्षात मेरे सामने आ गई तो वह क्या हुआ, और भी साउंड तीव्र हो गया। तो इसमें खेल किसकी हो रही है, आवृत्ति की, फ्रीक्वेंसी चेंज हो रही है ऐसा लगता है। लेकिन अगर श्रोता को और सोर्स को दोनों को एक गति दी जाए, मतलब कि मैं भी उसी गति, मैं भी 40 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलूं और जो मेरे साथ ट्रेन जा रही है वह भी हमसे मान लीजिए कि 500 मीटर दूरी पर है, वह भी 40 किलोमीटर प्रति घंटा की दूरी से चले, और तो वहां से जो आवाज आएगी उसमें जो फ्रीक्वेंसी मेरे कान में आएगी वो सेम होगी, क्योंकि ट्रेन भी उसी रफ्तार से जा रही है और मैं भी उसी रफ्तार से जा रहा हूं, तो दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो सभी जगह क्या होगी, इक्वल होगी, बराबर होगी। और बराबर होने के कारण क्या होगी, फ्रीक्वेंसी जो कान में आएगी वो सभी जगह बराबर होगी, है ना। लेकिन यही डॉपलर में जब श्रोता को हम लोग रोक देते हैं एक जगह और सोर्स को दूर या नजदीक करते हैं तो क्या होती है, उसकी फ्रीक्वेंसी चेंज होने जाती है। आइए डिफिनेशन देखते हैं हम लोग क्या है। जब किसी ध्वनि स्रोत एवं श्रोता के बीच, ध्वनि स्रोत एवं श्रोता के बीच आपेक्षिक गति होती है, है ना, आपेक्षिक गति होती है, तो श्रोता को ध्वनि की आवृत्ति, है ना, ध्वनि की जो फ्रीक्वेंसी है उसकी वास्तविक आवृत्ति से अलग सुनाई पड़ती है। मतलब उसकी वास्तविक आवृत्ति कुछ है और सुनाई पड़ रही है कुछ। ये क्यों हो रहा है? तो ये डिस्टेंस के बदौलत हो रहा है, क्योंकि जब वो दूर जा रही है तो उसकी फ्रीक्वेंसी कुछ नजर आ रही है, लेकिन रियल में उसकी फ्रीक्वेंसी कुछ है। फिर जब वो करीब आती है तो और बदलती है। तो वही कह रहा है कि उसकी वास्तविक आवृत्ति से अलग सुनाई पड़ती है, इसे ही Doppler effect कहते हैं और इसी प्रभाव को क्या बोलते हैं, डॉप्लर प्रभाव कहते हैं। तो किसी ध्वनि स्रोत एवं श्रोता, किसी ध्वनि स्रोत जहां से सोर्स, जहां से ध्वनि आ रही है वो सोर्स एवं श्रोता जो सुन रहा है, सोर्स एवं श्रोता के बीच आपेक्षिक गति होती है, है ना। एक आपेक्षिक गति दोनों के बीच जो होती है तो उस गति होती है तो श्रोता को ध्वनि की आवृत्ति उसकी वास्तविक आवृत्ति से अलग सुनाई पड़ती है। आपेक्षिक गति श्रोता और स्रोत के बीच होती है तो ध्वनि की जो आवृत्ति है वह ओरिजिनल जो आवृत्ति है, जो वास्तविक फ्रीक्वेंसी है, उससे अलग सुनाई पड़ती है। और यह जो ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी से जो अलग एक अलग आवृत्ति सुनाई पड़ती है, यह घटना, मतलब ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी कुछ है लेकिन आपको सुनाई कुछ अलग फ्रीक्वेंसी की दे रही है, यह घटना क्या कहलाती है, यह घटना कहलाती है डॉप्लर प्रभाव। इसको हम लोग Doppler effect बोलते हैं। अब देखिए Doppler effect का कुछ यूज भी है कि डॉप्लर प्रभाव का कहां कहां इस्तेमाल होता है। तो Doppler effect का इस्तेमाल जो है डिस्टेंस मेजर करने में भी होता है। जैसे मान लीजिए इस इसके साउंड से, है ना, जैसे जो आप जो समुद्री मार्ग सब वगैरह होता है वहां पर इसका यूज ज्यादा होता है। वहां पर इसके साउंड से यह पता कर ली जाती है कि कितने दूर में कोई भी नाव आ रही है या कोई भी चीज डिस्टेंस मेजर करने के लिए आप भी इसका यूज करते हैं। किसका, डॉप्लर प्रभाव का। जैसे विमान में, पनडुब्बी में, इन चीजों में जो है डॉप्लर प्रभाव से यह पता की जाती है कि विमान हमसे कितनी दूर जा रही है या जो विमान हमारे पास आ रही है वह कितनी दूरी पर है। यह पता लगाने के लिए भी Doppler effect का प्रयोग किया जाता है। यह फ्रीक्वेंसी बेस्ड है।
और साथ ही यह यह पता, यह जो है एक लेजर में लेजर में भी इसका उपयोग किया जाता है। लेजर में भी Doppler effect का प्रयोग किया जाता है। लेजर डॉपलर वेलोसिटी मीटर एक विकसित की गई है, laser Doppler velocity meter, laser Doppler velocity meter है, इससे भी दूरी ज्ञात की जाती है। यह जो लेजर डॉपलर मीटर है, इससे भी वेलोसिटी मीटर, यह एक यंत्र है और इससे भी आप किसी भी चीज का जो है डिस्टेंस निकालते हैं लेजर डॉपलर वेलोसिटी मीटर से। इससे भी डिस्टेंस ही ज्ञात की जाती है लेजर के माध्यम से। किसी भी गतिशील वस्तु का वेग मापा जाता है और उसकी दूरी ज्ञात की जाती है। तो इसमें भी डॉपलर का इफेक्ट हो जाता है, डॉपलर प्रभाव का उपयोग होता है। अब अगर डॉपलर प्रभाव का उपयोग कर दिए किस किस तरंगों के लिए होता है, तो ध्वनि तरंग के लिए होता है, है ना, और यह प्रकाश के लिए भी होता है। डॉपलर, डॉपलर प्रभाव प्रकाश में भी होता है और डॉपलर प्रभाव जो है आपका रेडियो तरंग में भी होता है। तो ध्वनि में तो होता ही है, यह लाइट में भी होता है अर्थात प्रकाश में भी होता है, और Doppler effect जो है रेडियो तरंगों में भी होता है। यह तीनों में, रेडियो तरंगों में भी यूज होता है। Doppler effect की घटना ध्वनि में भी, प्रकाश में भी और रेडियो में भी। लेकिन एक सवाल है, आप अपने जीवन में देखते होंगे कि Doppler effect आपको ध्वनि के संबंध में पता है, लेकिन प्रकाश के संबंध में कोई उदाहरण आपके पास मौजूद नहीं है। अब इसके पीछे लॉजिक ये है कि प्रकाश की जो वेलोसिटी होती है, प्रकाश की जो चाल है, वह आप जानते हैं कि तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड है, बहुत ज्यादा है। प्रकाश की वेलोसिटी बहुत ज्यादा होने के कारण क्या होता है कि आम जो आदमी है यह अपने से इसके Doppler effect को मेजर नहीं कर पाता है। बात समझ रहे हैं? इसकी प्रकाश की जो वेलोसिटी वो बहुत ज्यादा होती है और इसके कारण जो है प्रकाश में होने वाले डॉपलर प्रभाव को सामान्य विधि से मापा नहीं जा सकता। इसलिए सामान्य तौर पर जो डॉपलर प्रभाव की बात की जाती है वह साउंड में ही की जाती है और प्रकाश में नहीं की जाती है। हम लोग प्रकाश में बात नहीं करते हैं, लेकिन प्रकाश में भी डॉपलर प्रभाव होता है। प्रकाश की वेलोसिटी ज़्यादा होने के कारण जो है सामान्य यंत्र वगैरह इसमें काम नहीं कर पाता और इसके डॉपलर प्रभाव को नहीं मापा जा सकता। लेकिन प्रकाश को भी मापा जाता है और उसके लिए क्या है, उसके लिए एक, एक यंत्र है जिसका नाम है स्पेक्ट्रम रिकॉर्ड करना। स्पेक्ट्रम रिकॉर्ड, स्पेक्ट्रम रिकॉर्ड जो है यह इसके द्वारा, स्पेक्ट्रम रिकॉर्डर के द्वारा जो है प्रकाश की भी डॉपलर प्रभाव ज्ञात की जाती है। प्रकाश में भी Doppler effect को ज्ञात किया जाता है और प्रकाश में जो प्रकाश की वेग अधिक होने के कारण ही जो है इसके डॉपलर प्रभाव को हम लोग साधारण विधियों से नहीं माप सकते हैं और सिर्फ जो है अनुमान लगा सकते हैं। लेकिन हाँ, ये इस, इसका भी ज्ञात किया जाता है किसके द्वारा, स्पेक्ट्रम रिकॉर्ड के द्वारा। तो मित्र, हम लोग देख रहे हैं, देख रहे थे डॉपलर प्रभाव। अब डॉपलर प्रभाव में से संबंधित कुछ न्यूमेरिकल भी आता है, तो आइए उससे रिलेटेड जो फॉर्मूला है उसको भी देख लेते हैं। यह जो है एफ एल, यह एक फॉर्मूला है Doppler effect निकालने की। हम बात कर रहे हैं साउंड के संदर्भ में, ध्वनि के संदर्भ में ये फॉर्मूला दी गई है। देखिए एफ एल है ना, फ्रीक्वेंसी ऑफ लिसनर, जो श्रोता को महसूस होता है, यह यह निकाल भी रहे हैं हम कि श्रोता को जो फ्रीक्वेंसी महसूस होती है उस पर न्यूमेरिकल पूछा जाएगा और इसका फॉर्मूला है ये एफ एल मतलब जो श्रोता को महसूस होती है फ्रीक्वेंसी ऑफ लिसनर, ये भी है, भी मतलब विद तरंग की चाल, जो वेव है वेव स्पीड, यह भी, यह भी, यह दोनों क्या है, तरंग की चाल है, और V L velocity of listener ये श्रोता की चाल है, अगर श्रोता भी जा रहा है तो श्रोता की चाल है। एफ एस, एफ एस ये हो गया श्रोता की वास्तविक फ्रीक्वेंसी है ना, यह क्या हो गई, श्रोता की वास्तविक फ्रीक्वेंसी, इसको बोलते हैं एफ एस। और यह जो वी एस है यह स्रोत का चाल है, सोर्स का चाल है, जिस जैसे मान लीजिए ट्रेन की वॉल्यूम कहेगी या बस की सिटी कहेगी तो ये बस का चाल होगा, जो सोर्स होगा जहां से निकलेगी उसका चाल होगा वी एस, और यह तो तरंग की चाल हो गई। तो यह यह जो फॉर्मूला है एफ एल बराबर V plus minus V L बटे V plus minus V S into F S, ये किसका फार्मूला है, ये Doppler effect का फार्मूला है, और इसको आप ध्यान में रखिएगा, अगर न्यूमेरिकल आएगा तो उसमें हम लोग इसको यूज करेंगे। तो मित्र आज हम लोगों ने देखा कि डॉप्लर प्रभाव क्या होता है या Doppler effect क्या होता है। हमको लगता है कि आपको Doppler effect के संबंधित सभी जानकारी आपको मिल गई है। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें, वृद्धजनों की अगर आपके आसपास है तो सेवा जरूर करें। धन्यवाद, thank you.